जय श्री कृष्णा फ्रेंड्स, दोस्तों इस वीडियो हम बात करेंगे क्रूड, Naturalgas, gold और सिल्वर के बेस्ट Technical लेवल्स के बारे में। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। सबसे पहले बात करते हैं क्रूड के ऊपर कहाँ पे क्या हो सकता है। क्रूड जहाँ प्रेजेंटली ट्रेड कर रहा है वो है 5786 का लेवल। अभी अप साइड में, डाउन साइड में, और वो जोन कहाँ है जहाँ पे हम नो ट्रेडिंग जोन का ध्यान रखना है, या फिर वो जोन कौन सा है जहाँ पे हमें ट्रेडिंग नहीं करनी है। तो सबसे पहले बात करते हैं अप साइड की। तो अप साइड में जब तक ये 5833 ये जो लेवल आपको नजर आ रहा है इसके ऊपर नहीं निकलता, लेवल मैं फिर से रिपीट कर देता हूँ, 5833 के अगर ऊपर नहीं निकलता तो अप साइड का ट्रेड नहीं बनता। ध्यान दीजिएगा, यहाँ पे जाने के बाद फर्स्ट आप जो काम करना है वो करना है अपने स्ट्रेंथ को चेक करना है। सिस्टम को साथ लेके चलिएगा, हर रोज़ हर क्लास के अंदर यही बात मैं बार बार बोल रहा हूँ। I hope अभी आप लोगों की हैबिट पड़ी होगी, हैबिट में डालिए सिस्टम को यूज़ करने का। हर बार जब भी आप ट्रेड लेते हैं तो स्ट्रेंथ को चेक करने का अपनी हैबिट में डाल दीजिए, जिससे आपके लॉस है वो कम होंगे और प्रॉफिट होने के जो चांसेस है वो ज़्यादा हो जाते हैं। देखिए मार्केट जो है वो सिर्फ और सिर्फ प्रिडिक्शन के ऊपर है। आप कितना अच्छा प्रिडिक्शन फ्यूचर को कर सकते हैं उसके ऊपर आपका लॉस और प्रॉफिट डिपेंड है। तो ये कब हो सकता है जब आप लोग प्रैक्टिस करें। जब ये 5800 के ऊपर यहाँ पे निकल जाता है तो यहाँ पे एक बुल कैंडल बननी चाहिए। बुल कैंडल जब बनती है तो सबसे पहले आपने चेक करनी है स्ट्रेंथ को। स्ट्रेंथ जब अबव 72 होनी चाहिए। दूसरा, यहाँ पे सिस्टम के साथ चलिएगा, सिस्टम का वही वी बनना, क्रॉसओवर होना, ये सब सिस्टम मिल जाता है। तो आपने यहाँ पे एंट्री ले सकते हैं। और आपका जो फर्स्ट टारगेट रहता है वो रहता है जोन का लोवेस्ट पॉइंट। जो जोन का लोवेस्ट पॉइंट है वो है 5870, 5870। ये पॉइंट आने के बाद आप एक काम कीजिए, यहाँ अगर आ जाता है तो ट्रेलिंग स्टॉप लॉस का यूज़ कीजिएगा। और जोन के पास आने के बाद क्या होता है वो ऑलरेडी आप लोगों को मैंने कल ही पढ़ाया है, फिर से मैं रिपीट कर देता हूँ। जब भी जोन के पास आएगा तो वहाँ पे कुछ कंडीशंस हो सकती है। सबसे पहला हो सकता है कि जोन के अंदर जाने के बाद कंसोलिडेट जोन में चला जाए। दूसरा ये हो सकता है कि जोन के अंदर जाए और वहाँ से रिवर्स हो जाए। और तीसरी और इंपॉर्टेंट बात, अगर इसको ऊपर जाना है तो फिर एक ही कंडीशन यहाँ पे अप्लाई होती है, वो ये होती है इस पूरे जोन को क्रूड एक ही कैंडल के अंदर इसको पार कर देगा। अगर एक ही कैंडल अंदर ये पार करता है तो समझिएगा आपका जो नेक्स्ट टारगेट है वो आपको अचीव हो जाएगा। या फिर यहाँ आने के बाद अपने स्ट्रक्चर को, कैंडल कैंडलस्टिक अपने स्ट्रक्चर को अगर बदली करता है, छोटी कैंडलस्टिक बनाने लग जाता है और वहाँ पे स्ट्रेंथ लूज होने लग जाती है। ये सारे इंडिकेशंस जब आपको स्क्रीन के ऊपर नजर आते हैं जहाँ पे कैंडलस्टिक छोटी होती है और स्ट्रेंथ लूज होती है, तो फिर आप यहाँ पे प्रॉफिट बुक कर लीजिएगा, वेट मत कीजिएगा। अगर इसको पार जाना है तो एक ही कैंडल के अंदर इस जोन को पार करना इसको पड़ेगा। ये थी इंपॉर्टेंट बात। जब ये जोन को अगर पार कर लेता है तो आपका नेक्स्ट जो टारगेट रहता है वो रहता है 5933 का। अगर इससे ऊपर भी निकल जाता है तो नेक्स्ट टारगेट जो बनता है वो बनता है आपका 5960 का। ऊपर के जितने भी टारगेट बनते थे मैंने दे दिए हैं। और यहाँ से भी अगर ऊपर निकलता है तो जो नेक्स्ट इंपॉर्टेंट टारगेट है वो आपका है साइकोलॉजिकल लेवल, वो है 6000।
याद रखिएगा यहाँ पे प्रॉफिट बुक कर लीजिएगा, ज़्यादा वेट कीजिएगा मत। मार्केट के सेंटीमेंट को देखते हुए काम कीजिएगा, सबसे अच्छा सिनारियो यही है। याद रखिएगा जोन के पास क्या करना है, कल ही क्लास मैंने ली है, अगर आपने नहीं देखी तो मैं डिस्क्रिप्शन के अंदर लिंक है, जाके देखिएगा, जिसमें मैंने डिटेल में समझाया था कि कैसे, कहाँ, कब आपको जोन के ऊपर ट्रेड करना है। चलिए अब बात करते हैं साइडवेज कहाँ से कहाँ तक है। देखिए साइडवेज का जो सिनारियो है वो है आपका 5800 से लेकर 5833 के बीच में। ये जो जोन है ये ऑलमोस्ट जो 30 पॉइंट का जोन है, इसमें ट्रेड मत कीजिएगा। अगर क्रूड इसके बीच में आता है तो इग्नोर कीजिएगा, यहाँ पे सिर्फ और सिर्फ टाइम पास करेगा, जैसा इसने यहाँ पे किया ऐसा ही कुछ करेगा और आपको लॉस होने के चांसेस है वो बढ़ जाएंगे। अगर इस लेवल को जैसे इसने यहाँ पे तोड़ा है, गैप डाउन तोड़ा है, वैसे ही क्या करेगा, अगर इस लेवल को पार करना है तो यहाँ पे गैप अप उसको ब्रेक करेगा और ऊपर का सिनारियो करेगा। तो यहाँ थोड़ा सा भी गैप अप होता है तो फिर आपने यहाँ पे ट्रेड लेना और आपका टारगेट क्या होता है वो ऑलरेडी मैंने बता दिया है। ये सिनारियो था साइडवेज का और अप साइड का। अब बात करते हैं सर डाउन साइड में कब बनता है। डाउन साइड के लिए एक इंपॉर्टेंट चीज़ मैं बता देता हूँ। डाउन साइड में भी एक जोन नजर यहाँ आ रहा है। ये जोन मैंने कल बताया था आप लोगों को कि कैसे एक ही कैंडल ने तोड़ा। अगर इसको डाउन साइड में जाना है तो यहाँ आने के बाद एक ही कैंडल के अंदर ये क्या अगर इस जोन को तोड़ देगा और स्ट्रेंथ बिल्कुल 35 के पास चली जाएगी। जब ऐसा सिनेरियो बनता है, यहाँ बड़ी बड़ी कैंडलस्टिक बनने लग जाती है, स्ट्रक्चर को बदली हो जाता है, कलर कैंडलस्टिक का कलर बदली होता है, तो आपका पहला टारगेट रहता है वो रहता है 5725 का। ये आपका पहला टारगेट रहता है। यहाँ तक आप ट्रेल कीजिएगा या फिर वेट कीजिएगा, 100% टारगेट अचीव होगा। अब बात करते हैं सेकंड टारगेट की। जो सेकंड टारगेट आपका रहता है वो रहता है 5700 का। ये साइकोलॉजिकल लेवल भी है या फिर मैं बोलूँ ये एक जीरो लेवल भी है। तो जीरो लेवल के ऊपर आने पर अपना प्रॉफिट बुक करना मत भूलिएगा। और उसके बाद अगर गिरता है तो आपका नेक्स्ट टारगेट है वो है 5677 का। यहाँ तक वेट कीजिएगा। ये जो आपको रेड कलर की लाइन नजर आ रही है, यहाँ तक आप वेट कीजिएगा, आपको प्रॉफिट होगा ही होगा, ये मेरा वादा है। बाकी सिस्टम और स्ट्रेंथ को साथ लेके चलिएगा। प्रॉफिट तभी होगा दोस्तों जब आप बार बार अपनी हैबिट के अंदर स्ट्रेंथ को चेक करना, सिस्टम को चेक करना करेंगे तभी होगा। मार्केट प्रेडिक्शन का गेम है, आप कितना अच्छा फ्यूचर को प्रेडिक्ट करते हैं उसके ऊपर मार्केट डिपेंड करता है। आप जितने मल्टीपल्स यहाँ पे यूज़ करते हैं, आप कैंडलस्टिक को ध्यान से देखते हैं, आप सिस्टम को ध्यान से देखते हैं, आप स्ट्रेंथ को ध्यान से देखते हैं, तो आपकी एक्यूरेसी बढ़ेगी और आपको अच्छे टारगेट अचीव होंगे। और जिस जिसको आज प्रॉफिट हुआ है उनके मैंने स्क्रीनशॉट डाल दिए हैं, तो जिस किसी को अगर लगता है कि नहीं हो सकता तो जाके स्क्रीनशॉट देखिएगा WhatsApp Group के अंदर, आपको विश्वास होगा कि कैसे लोगों को प्रॉफिट हो रहा है और आगे भी होगा। लेवल्स का जादू कैसा है ये ऑलरेडी आप लोग इतने दिन से देख रहे हैं, तो मुझे बार बार उसी चीज़ को बताने में कोई मज़े वाली बात है नहीं और मुझे कोई मतलब लगता नहीं है। व्हाट्सएप नंबर स्क्रीन पर आ रहे हैं, अगर कोई प्रॉब्लम है, कोई मेरी तरफ से हेल्प चाहिए तो इस पर हाई करके लिखिएगा, मैं हंड्रेड परसेंट हेल्प करने की कोशिश करूँगा। चलिए अब बात करते हैं Naturalgas के ऊपर कहाँ पे क्या हो सकता है। Naturalgas जहाँ प्रेजेंटली खड़ा है वो लेवल है आपका 251 251 के ऊपर खड़ा है। अगर ये ऊपर के सिनारियो यहाँ से ये 252 के ऊपर ट्रेड करता है तो ऊपर का जो आपका लेवल बनता है वो बनता है 254 का, या फिर मैं आपको डॉट लेवल दूं तो वो है 253.7 का। ये डॉट लेवल मैंने आपको दे दिया। अगर यहाँ पे 252 के ऊपर निकलता है तो यहाँ तक 100% ये अचीव कर लेगा। और यहाँ लेवल के आने के बाद क्या हो सकता है, ध्यान दीजिएगा, पास आने के बाद इस लेवल को ब्रेक नहीं कर पाता, ओनली टच करने के बाद यहाँ पे विक के टच करता है और यहाँ से यूटर्न लेता है, तो फिर आपका नीचे का ट्रेड बनता है। और याद रखिएगा नीचे का जो आपका टारगेट रहता है वापस रिवर्स में वो रहता है 250 का। 250 एक राउंड फिगर नंबर है और यहाँ पे आप प्रॉफिट बुक कर लीजिएगा। अगर 253.7 से घूमता है तो 250 तक आने के मेरे को आसार 100% चार्ट के ऊपर नजर आ रहे हैं। तो यहाँ से अगर घूमता है तो आप रिवर्स ट्रेड ले सकते हैं और 250 आपका टारगेट रहेगा। और अगर इसके ऊपर यहाँ पे कैंडलस्टिक क्लोज कर देती है, याद रखिएगा मेरे वर्ड को, कैंडलस्टिक क्लोज होनी चाहिए विदाउट विक या फिर विक हो वो माइनस ही हो, जो कि लाइन के टच नहीं हो रही हो, ऐसा सिनेरियो अगर बनता है तो फिर आप ऊपर का टारगेट लिए रेडी हो जाइएगा। आपका जो नेक्स्ट टारगेट बनता है वो बनता है 259.1 का, या फिर आपको मैं डॉट लेवल दूं तो 259 का। ऊपर का टारगेट ऑलमोस्ट छः रुपये का है, तो ये छः रुपये का जो टारगेट आपको यहाँ नजर आ रहा है, इसको कैच करने की 100% कोशिश कीजिएगा। चलिए ये सिनारियो था अप साइड का और रिवर्स का। अब बात करते हैं डाउन साइड की। डाउन साइड का सिनारियो कब शुरू होता है? डाउन साइड का जो सिनारियो शुरू होता है दोस्तों वो होता है 248 के नीचे। 248 के नीचे अगर ट्रेड करेगा और आपको एंट्री कब लेनी है, आपको एंट्री लेनी है 247 के नीचे। 247 के नीचे जब ये ट्रेड करेगा तो आप एंट्री ले लीजिएगा। आपका जो टारगेट रहता है वो रहता है 244 का। ऑलमोस्ट तीन रुपये का ये टारगेट है, इसको अचीव करने की कोशिश कीजिएगा, आपको यहाँ पे 100% लेवल तक मार्केट आएगा। चलिए ये सिनारियो था डाउन साइड का, अप साइड का। उम्मीद करता हूँ आप सारे सिनारियो आपने नोट कर लिए होंगे। अब यहाँ पे एक सिनारियो है वो साइडवेज के जैसे एक्ट कर सकता है, रेंज बड़ी है मगर मुझे लगता है यहाँ पे अगर आएगा तो आप थोड़ा सा कॉन्शियस हो जाइएगा, लेवल को देख के ट्रेड कीजिएगा। वो है आपका 247 से लेकर 249, दो रुपये की ये रेंज है, इसके बीच में ट्रेड मत कीजिएगा, वेट कीजिएगा मार्केट को नीचे आने का। ये जो लाइन आपको नजर आ रही है 247 से लेकर 249, यहाँ दो रुपये की रेंज है, इसके बीच में अगर मार्केट रहता है तो ट्रेड मत कीजिएगा, मार्केट को थोड़ा नीचे आने दीजिएगा, उसके बाद आप ट्रेड लीजिएगा, अच्छा प्रॉफिट होने के चांसेस है। चलिए अब बात करते हैं दोस्तों गोल्ड के ऊपर कहाँ पे क्या हो सकता है। गोल्ड के ऊपर वापस से तेजी आई है, आपको पता है ग्लोबल कुछ न्यूज़ की वजह से ये भाग रहा है। अगर आप अप साइड में जाते हैं तो आपका जो टारगेट अभी के लिए रहता है वो रहता है 75,967 का। और आपको ट्रेड में एंट्री कब लेनी है, आपको ट्रेड में एंट्री लेनी है कम से कम ये जब ट्रेड करने लग जाए वो 75,825 के ऊपर, 75,825 के ऊपर ट्रेड करता है तो आपका जो टारगेट रहता है वो रहता है 75,967 का। ऑलमोस्ट डैश 150 पॉइंट की रेंज है और इसको कैच करने की कोशिश कीजिएगा। दूसरा ट्रेड कहाँ बनता है, अगर ये यहाँ से रिवर्स होता है, कहाँ पे 75,967 से रिवर्स होता है तो फिर आपका रिवर्स ट्रेड बनता है और आपका जो टारगेट रहता है वो रहता है 75,800 का। ये दो सिनारियो यहाँ पे थे, दोनों मैंने बता दिए हैं।
देखिएगा, आराम से सोच के समझ के ट्रेड कीजिएगा, प्रॉफिट होने के चांसेस बढ़ते हैं। दूसरी इंपॉर्टेंट बात, अगर ये यहाँ से रिवर्स होता है तो नीचे का ट्रेड कब ले? आपका जो नीचे का ट्रेड बनता है वो बनता है 75,700 के नीचे अगर ये ट्रेड करने लगता है तो आपका जो टारगेट रहता है वो रहता है 75,470 का। ये एक रेंज है, यहाँ पे आप कोशिश कीजिएगा पुट साइड की एंट्री लेने की। और अभी के लिए मार्केट में बुल साइड का सिनारियो चल रहा है, अच्छी न्यूज है गोल्ड के रिलेटेड, तो प्लीज़ अप साइड के ट्रेड को देखिएगा। और आपका जो टारगेट रहता है वो रहता है 75,970 का। इस लेवल को तोड़ देता है, ध्यान दीजिए, अगर इस लेवल को तोड़ देता है तो नेक्स्ट जो टारगेट बनता है वो बनता है 76,400 का। मार्केट में एक अच्छी न्यूज है ग्लोबल में, तो ध्यान रखिएगा। अप साइड का अगर टारगेट लेते हैं दो दिन के व्यू से भी तो आप ले सकते हैं। आपका जो टारगेट रहता है वो रहता है 76,400 का। तो देख लीजिए कैरी फॉरवर्ड पोजीशन में अगर आप बनाना चाहते हैं गोल्ड के ऊपर तो अच्छा मौका है आपके लिए। चलिए अब बात करते हैं सिल्वर के ऊपर। दोस्तों सिल्वर कैसे रिएक्ट करता है, याद रखिएगा सिल्वर बिल्कुल वैसे ही रिएक्ट करता है जैसे बैंक निफ्टी करती है। क्यों करती है? क्योंकि इसे बहुत ज़्यादा वॉलेटाइल है। तो सिल्वर के ऊपर मैं लेवल दे रहा हूँ, मगर मैं आप लोगों को क्लियरली बता दूँ, सिल्वर के ऊपर ट्रेड लेने से पहले आंख नाक कान सब खोल के कीजिएगा। अब बात करते हैं अप साइड की, डाउन साइड की। अप साइड में ट्रेड कब बनता है? अप साइड में सिल्वर के ऊपर जो ट्रेड बनता है वो बनता है 91,645 के बाद। 91,645 के बाद आपका टारगेट रहता है 92,062 का। ये जो लेवल है अगर इसके ऊपर ट्रेड करता है तो आपका ट्रेड बनता है और आपका जो टारगेट रहता है वो ये रहता है 91,645 के बाद एंट्री लेनी है 92,062। ऑलमोस्ट ये जो रेंज है ये साढ़े चार सौ पॉइंट की है, तो इसको कैच करने की कोशिश कीजिएगा। अगर इसके ऊपर निकल गया तो नेक्स्ट टारगेट बनता है वो बनता है आपका 92,333 का। यहाँ तक फिर जाने की आसार मुझे लगते हैं। चलिए अब बात करते हैं डाउन साइड का सिनारियो कब बनता है। डाउन साइड का जो सिनारियो बनता है वो बनता है 90,451 के बाद। 90,451 के बाद अगर ये गिरने लग जाता है तो आपका एंट्री बनती है और आपका जो टारगेट रहता है वो रहता है 89,742 का। ऑलमोस्ट ये भी जो रेंज है दोस्तों, ये रेंज 600 पॉइंट की है और इस रेंज को भी कैप्चर करने की कोशिश कीजिएगा। उम्मीद करता हूँ दोस्तों गोल्ड पे, सिल्वर पे, Naturalgas पे, क्रूड पे सारे लेवल आप लोगों ने नोट कर लिए होंगे। फिर भी कोई दिक्कत है तो व्हाट्सअप कीजिएगा मैम के नंबर पर, मेरी तरफ से आपको हेल्प करने की 100% कोशिश रहेगी। मैम आपको 100% रिप्लाई देंगे। दोस्तों सिस्टम को लेके स्ट्रेंथ को चेक करके ट्रेड कीजिएगा, पैसा बनेगा, विश्वास रखिएगा। कितनी अच्छी आप प्रैक्टिस करते हैं कैंडलस्टिक के साथ, कितनी अच्छी आप प्रैक्टिस करते हैं सिस्टम के साथ, कितनी अच्छी आप प्रेडिक्शन करते हैं फ्यूचर को, उसी के ऊपर शेयर मार्केट डिपेंड है। अपना ध्यान रखिएगा, खुश रहिएगा। मिलते हैं शाम को क्लास में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, जय श्री कृष्णा।